नमस्कार, मैं हूँ राम प्रकाश राय। अपने बयानों को लेकर अक्सर चर्चा में रहने वाले मोदी सरकार के वरिष्ठ मंत्री, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष Nitin Gadkari एक बार फिर चर्चा में है। इस बार ये चर्चा उनकी जो है वो जो जिस तरीके के बयान वो पिछले काफ़ी समय से देते आ रहे हैं, उसी तरीके से एक नए बयान को लेकर के है। ये बयान जो है वो संबंधित है देश के पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan singh से। डॉक्टर Manmohan singh की ये जो चर्चा है वो उस समय की है जब वो बतौर वित्त मंत्री भारत में आर्थिक सुधारों के उनके जो आर्थिक सुधारों के लिए वो जिम्मेदार थे, आर्थिक आर्थिक सुधारों की नीतियाँ जो उन्होंने लागू कराई थी। दरअसल Nitin Gadkari एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे, उसमें उन्होंने Manmohan singh को लेकर के कई सारी बातें कही। TIOL पुरस्कार 2022 को संबोधित करते हुए सड़क परिवहन मंत्री Nitin Gadkari ने कहा कि Manmohan singh के आर्थिक सुधारों के लिए देश उनका कर्जदार है, देश पर उनके, देश के ऊपर उनका ये कर्ज है। उन्होंने इस, ये जो जिक्र है वो उन्नीस सौ इक्यानवे में किया, जब उन्नीस सौ इक्यानवे में देश की अर्थव्यवस्था में दिक्कतें हुई थी और उस समय Manmohan singh ने जो उदारीकरण की नीति को लागू किया था उसका उन्होंने जिक्र किया। अपने भाषण में जो ये टैक्स इंडिया ऑनलाइन की तरफ से आयोजित कार्यक्रम था उसको संबोधित करते हुए अपने भाषण में Nitin Gadkari ने कहा कि उदार अर्थव्यवस्था के कारण देश को नई दिशा मिली, उसके लिए देश Manmohan singh का ऋणी है। नब्बे के दशक में जिस समय देश की अर्थव्यवस्था में कई तरीके की दिक्कतें थी, देश की अर्थव्यवस्था चरमराई हुई थी, उस समय बतौर वित्त मंत्री मन, डॉक्टर Manmohan singh ने उदारीकरण की व्यवस्था को लागू किया था। देश में जो अर्थव्यवस्था के में उदारीकरण की नीतियों को उन्होंने लागू किया, जिसका बेहद सफल परिणाम मिला था। खुद Nitin Gadkari ने इस बात का हवाला दिया कि उनकी उदारीकरण की नीतियों के चलते, उदार अर्थव्यवस्था की नीतियों के चलते ही उन्हें जो सड़क की योजनाएं थी उसके लिए पैसा जुटाने में परेशानी नहीं उठानी पड़ी। उस समय Nitin Gadkari जो थे वो महाराष्ट्र की सरकार में सड़क पर, सड़क का मंत्रालय उनके पास हुआ करता था और वो खुद भी उस ज़माने का धीरूभाई अंबानी से जुड़ा हुआ एक किस्सा अक्सर अपने तमाम मंचों से सुनाते रहते हैं किस तरीके से उन्होंने धीरूभाई अंबानी का टेंडर कैंसिल कर दिया था, फिर उनका चैलेंज लिया, सड़क बनवाई। तो इस नीतियों, ये जो Nitin Gadkari ने बात कही है वो इस तरीके की बात अक्सर कई सार्वजनिक मंचों पर उठाते रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने Manmohan singh की तारीफ़ करते हुए कहा कि ये जो देश की अर्थव्यवस्था है, जो उनका जो उदारीकरण की जो नीति Manmohan singh के द्वारा शुरू की गई, उसी ने देश की अर्थव्यवस्था को एक नई दिशा दी, जिसके चलते आज देश को उसका फ़ायदा हुआ। साथ ही उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि जो देश को एक उदार आर्थिक नीति की ज़रूरत है जिसमें गरीबों को भी लाभ पहुंचाने की मंशा हो। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो उदार, उदारीकरण जो है वो जो अर्थव्यवस्था के उदारीकरण की बात है वो गरीबों और किसानों के लिए भी होनी चाहिए। इसके अलावा Nitin Gadkari ने इस चीज़ का भी जिक्र किया कि जो देश में फ़िलहाल 26 एक्सप्रेस वे का जो ग्रीन एक्सप्रेस वे बनाए जा रहे हैं उसका जाल बिछाया जा रहा है और उन एक्सप्रेस वे के में बनाने में कहीं भी किसी तरीके की आर्थिक दिक्कत का सामना उठा नहीं करना पड़ रहा है। इवन Nitin Gadkari इस बात का ऐलान पहले भी कर चुके हैं कि अब वो आम आदमी से भी अलग अलग माध्यमों से पैसा लेने की जुगत में लगे हुए हैं, किस तरीके से आम आदमी का पैसा उसमें निवेश करवाया जाए और जिस, जो पैसा जो है उसी पैसे से ये एक्सप्रेसवे बनवाया जाए, जिसके चलते कभी वित्तीय दिक्कतों का बिल्कुल किसी तरीके का सामना ना उठाना पड़े। इसके अलावा उन्होंने जो देश में नेशनल हाईवे के जो NHAI के टोल्स हैं, उनके टोल्स की जो अभी जो राजस्व आता है वो लगभग चालीस करोड़, चालीस हज़ार करोड़ का है सालाना, और उसके 2024 के अंत तक बढ़ करके करीब एक लाख चालीस हज़ार करोड़ की बात उन्होंने कही कि लगभग one point four zero lakh crore रुपए तक ये राजस्व पहुंच जाएगा जो अभी NHAI को टोल्स के सहारे मिल रहा है। तो ये जो नीतियां हैं जो जो इन्होंने उदारीकरण को लेकर के उनकी तारीफ़ की Manmohan singh की, उस पर अब खूब वो चर्चा हो रही है। चूँकि Nitin Gadkari इस तरीके के बयान पहले भी देते रहे हैं, कोई पहला बयान नहीं है। उन्होंने राजनीति को लेकर के अभी हाल के समय में एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि महात्मा गांधी के समय पर जो देश की राजनीति थी वो देश और समाज के लिए की जाती थी, पर अब जो राजनीति है वो केवल सत्ता के लिए की जाती है। कई बार ऐसा मन करता है कि कई बार ऐसा दिल करता है कि राजनीति छोड़ दूं। साथ ही साथ इसके बाद उसके अलावा उन्होंने एक बयान कांग्रेस को लेकर के Nitin Gadkari का काफ़ी चर्चा में रहा था, जब उन्होंने कांग्रेस के लिए बात कही थी कि वो दिल से इस बात की दुआ करते हैं, दिल से इस बात की कामना करते हैं कि देश में कांग्रेस जो है वो मजबूत स्थिति में बनी रहे। इसके अलावा उन्होंने एक बार अपने बयान में ये बात कही थी कि जो लोग अपना घर नहीं संभाल पाते वो देश को कैसे संभाल पाएंगे, वो देश नहीं चला सकते हैं। इस बात को सीधे प्रधानमंत्री Narendra modi से जोड़ करके देखा गया था। इसके अलावा एक Nitin Gadkari ने अपने बयान में एक बार इस चीज़ का जिक्र किया था कि भारतीय जनता पार्टी जो है, चूँकि बार बार ये कहा जाता है कि अब वो गुजरात से चल रही है और दो गुजरातियों का भारतीय जनता पार्टी पे कब्जा है, इस तरीके की चीज़ें, उस पर Nitin Gadkari ने के एक बयान को जोड़ा गया था जिसमें Nitin Gadkari ने ये बात कही थी कि भारतीय जनता पार्टी कभी भी अटल आडवाणी की पार्टी नहीं रही है, सिर्फ अटल और आडवाणी की पार्टी नहीं रही है और ना ही वो अब जो है मोदी और शाह की पार्टी है। इसके अलावा गडकरी का एक बयान था जिसमें उन्होंने कहा था कि सपने दिखाने वाले जो नेता हैं वो लोगों को अच्छे लगते हैं, पर अगर दिखाए गए सपने पूरे नहीं होते हैं तो जनता उनकी पिटाई भी करती है। इतना ही नहीं, आरक्षण के मुद्दे पर भी Nitin Gadkari ने अपनी बेबाक राय रखी थी। उन्होंने कहा था कि आरक्षण देने का आ, क्या फ़ायदा है जब देश में नौकरियां ही नहीं हैं। तो जो बेरोजगारी का मुद्दा जो ज़ोर शोर से विपक्ष द्वारा उठाया जाता है उसको बल मिला था ऐसे बयानों के सहारे। तो इस तरीके के तमाम बयान जो है वो Nitin Gadkari अक्सर देते रहते हैं, जिसके चलते उनकी चर्चा होती रहती है।
अब Nitin Gadkari के Manmohan singh के आर्थिक उदारीकरण को लेकर के दिए गए इस बयान का भारतीय जनता पार्टी का क्या रुख होगा, ये तो फिलहाल अभी स्पष्ट नहीं है, क्योंकि उस पर अभी कोई ऐसा बयान नहीं आया। हालांकि इसके पहले जो बयान, अभी जिन बयानों का मैंने जिक्र किया था, उसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कई बार भारतीय जनता पार्टी की स्थितियां बेहद असहज देखी गई थी, भारतीय जनता पार्टी असहज हो गई थी, जिसके बाद इनके ऊपर कार्रवाई भी हुई। जिस Nitin Gadkari के लिए कभी भारतीय जनता पार्टी के संविधान में संशोधन किया गया था, उसी Nitin Gadkari को फिर संसदीय बोर्ड से बाहर कर दिया गया। अभी हाल के समय में उनको जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष रहने के बाद भी राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके Nitin Gadkari को संसदीय बोर्ड से भारतीय जनता पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया था। इसके अलावा जो केंद्रीय चुनाव समिति है उससे भी उनका नाम हटा दिया गया था, जिसको लेकर के खूब चर्चा चली थी और ये बार बार जो चर्चा थी उसमें कहा गया था कि जो Nitin Gadkari के बेबाक बयान है, जिसमें वो, जिसके चलते कई बार भारतीय जनता पार्टी की स्थिति असहज हो जाती है, उसी बयान, उन्हीं बयानों की देन है कि उनको इन दोनों बड़ी समितियों से, एक तरफ संसदीय बोर्ड से और केंद्रीय चुनाव समिति, दोनों जगहों से उनके हटा दिया गया था। अब इस नए बयान के बाद भारतीय जनता पार्टी की क्या प्रतिक्रिया होगी, ये ये आने वाले समय में पता चलेगा। पर कुल मिलाकर Manmohan singh की तारीफ जो Nitin Gadkari के द्वारा की गई है, उससे कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी का उत्साह जरूर बढ़ेगा। बने रहिए हमारे साथ, धन्यवाद।